हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आज हम शेयर करने वाले हैं आपके साथ छोले कुलचे की रेसिपी, जो कि हम बनाने वाले हैं बहुत इजी तरीके से। यहाँ पर हम बहुत ही सॉफ्ट कुलचे बनाना सिखाएंगे, जो कि मुंह में रखते ही घुल जाएंगे। चलो आइए देखते हैं हमने इस रेसिपी को कैसे बनाया। यहाँ पर हमने लिए हैं हाफ़ के जी मटर, जिसको हमने ओवरनाइट के लिए सोक करके रखा था। जो हमारा रात का पानी था उसको हमें हटा देना है और यहाँ पर हमने दो ग्लास पानी ऐड किया है नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब यहाँ पर लीड लगा के हमें तकरीबन जब तक प्रेशर लेना है जब तक कि मटर अच्छे से गल ना जाए। अब यहाँ पर हम रेडी करते हैं कुलचे का डो। ये देखिए यहाँ पर लिया है हाफ़ के जी हमने मैदा, एक कप दही लिया है हमने, यहाँ पर गाढ़ा दही लिया है नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, हाफ़ टी स्पून चीनी ली है हमने, बहुत ही अच्छा बैलेंस करती है। वन एंड हाफ लिया है हमने यहाँ पर बेकिंग सोडा। अब यहाँ पर थोड़ा सा हमने खमीर ऐड किया है, आप चाहें तो यहाँ पर इनो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पर हमने वन टेबल स्पून लिया है मस्टर्ड ऑयल, आप चाहें तो रिफाइंड भी इस्तेमाल कर सकते हैं। गुनगुने पानी से ही हमें डो लगाना है, क्योंकि जो कुलचे का जो डो है वो हमें अच्छे से फॉर्मेट कर देना है। ये देखिए अब अच्छे से हमें इसको यहाँ पर इस तरीके से सॉफ्ट सा डो लगा लेना है। अब यहाँ पर तकरीबन हमें इसको अच्छे से टू आवर के लिए रेस्ट पर छोड़ना है, ताकि जो हमारा कुलचे का जो डो है अच्छे से फॉर्मेट हो जाए और उसमें जाला आ जाए। अब यहाँ पर ऊपर से हमने लिया है थोड़ा सा ऑलिव ऑयल। अब यहाँ पर हमने इसको रेस्ट पे छोड़ना है। यहाँ पर हम मटर चेक कर लेते हैं। ये देखिए मटर हमारे अच्छे से गल चुके हैं। अब यहाँ पर हम इसको मैश करेंगे। इसका जो पानी है हमने साइड में रख देना है, उसी का इस्तेमाल हमें बाद में करना है। ये देखिए यहाँ पर जो अच्छे से हमारे मटर हैं वो मैश हो चुके हैं। अब इसे ट्रांसफ़र करेंगे। ये देखिए एक बाउल में गर्मा गर्म हम इसे ट्रांसफ़र करेंगे। एकदम ठेले वाले स्ट्रीट स्टाइल में हमारे छोले कुलचे बनकर रेडी होंगे। यहाँ पर कुछ स्पाइसेस जाएंगे, हाफ टी स्पून काला नमक जाएगा, हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च, हाफ टी स्पून यहाँ पर जाएगा ज़ीरा पाउडर, हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, वन टेबल स्पून यहाँ पर जाएगा चाट मसाला, हाफ टी स्पून जाएगा गरम मसाला, हाफ टी स्पून जाएगा यहाँ पर पीली मिर्च और यहाँ पर हाफ टी स्पून जाएगा छोले मसाला, हाफ टी स्पून पाव भाजी मसाला। ये ऑप्शनली है, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। आप सभी को अच्छे से मिक्स करना है। ये देखिए इस तरीके से। अब यहाँ पर अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पर हम ऐड करेंगे, ये देखिए पानी, थोड़ा सा मटर का जो पानी है वो ऐड करेंगे। अब यहाँ पर जाएगा थोड़ा सा हरा धनिया, थोड़ी सी हरी मिर्च, थोड़े से अदरक के पीसेस, प्याज, टमाटर। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ पर वन, वन एंड हाफ जाएगा लेमन जूस। ये देखिए बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार हमारी जो यहाँ पर Mater Chat है वो रेडी हो चुकी है। आप चाहें तो इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं। यहाँ पर ये देखिए हम मार्केट स्टाइल में आपको सर्व करके दिखाएंगे। यहाँ पर दिल्ली की गलियों में मिलने वाले जो छोले हैं बिल्कुल एकदम वैसे ही हमारे टेस्ट में बने हैं। ये देखिए आप जब बनाएंगे बिल्कुल आप इसकी तारीफ़ किए बिना नहीं रह पाएंगे। ये देखिए कितने टेस्टी से हमारे छोले हैं, मटर जो है बनके रेडी हो चुके हैं। इफ्तार में आप इसको इस तरीके से भी सर्व कर सकते हैं। ये देखिए एकदम ठेले वाले स्टाइल में हम इनको सर्व करेंगे। यहाँ पर हो गए हैं हमारे मटर, जो छोले हैं वो रेडी हो चुके हैं। अब यहाँ पर हम बताएँगे आपको कितने सॉफ्टी से, स्पॉन्जी से जो हमारे कुलचे हैं बनकर रेडी होते हैं। ये देखिए हमारा जो आटा है फॉर्मेट हो चुका है। अब यहाँ पर हम छोटे छोटे पेड़े बनाएँगे, आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं। ये देखिए हल्का सा ऑयल लगा लेना है। उसके बाद हमें यहाँ पर चार से पाँच पेड़े तैयार कर लेने हैं और ऊपर से हमें यहाँ पर फ्रेश हरा धनिया इस तरीके से लगा देना है। बिल्कुल हम मार्केट स्टाइल में बनाएँगे, ये देखिए इस तरीके से। अब यहाँ पर इसको हम थोड़ी सी डस्ट लगाएँगे, यानी कि मैदा लगाएँगे। उसके बाद यहाँ पर रोल आउट करेंगे। ये देखिए इस तरीके से थोड़े से हमें इसको मोटा ही रखना है। ये देखिए अच्छे से रोल आउट करने के बाद इसको हमें तवे पे डाल देना है। यहाँ पर ये देखिए थोड़ा सा पानी का छींटा डालना है। अब इसको कवर करेंगे एक मिनट के लिए। अब यहाँ पर हम दूसरा जो पेड़ा है वो रेडी कर लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से। अब यहाँ पर हम देख लेते हैं हमारा जो कुलचा है वो कैसा हो चुका है। यहाँ पर ये देखिए ये तो रेडी हो चुका है। अब जो हमने तवे पे डाले थे ये देखिए दूसरा भी हमने डाल देना है। आप चाहें तो छोटे बनाते हैं तो तीन भी एक ही बार में तवे पे रख सकते हैं। ये देखिए हमें धीमी आंच पर ही इनको सेकना है। ये देखिए दूसरी साइड से हम इसकी साइड चेंज करेंगे। ये देखिए कितने परफेक्टली हमारे जो कुलचे हैं बनकर रेडी हो चुके हैं। अब फिर से इनको कवर करेंगे हम एक से दो मिनट के लिए। अब यहाँ पर देख सकते हैं आप जो कुलचे हैं उनमें बबल आ चुके हैं। ये देखिए गोल्डन सा अच्छा सा कलर आ चुका है। अब इनको आप हाफ फ्राई भी कर सकते हैं। ये देखिए कितने पफी से हमारे जो कुलचे हैं बनके रेडी हो चुके हैं। और जब आप इसको सर्व करें तो आप इसको दोबारा भी सेक सकते हैं। ये देखिए और ऊपर से अप्लाई करिएगा बटर। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये देखिए एकदम ठेले स्टाइल में हमारे छोले कुलचे रेडी हो चुके हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।